हे नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही यूट्यूब चैनल इस Dpk पे। और दोस्तों, जब से भारत सरकार ने डायरेक्ट सेलिंग को लेकर नए रूल्स और रेगुलेशंस पास किए हैं, डायरेक्ट सेलिंग को लेकर नए कानून बनाए हैं, तब से ये जो भाड़े के कोट पैंट वाले और जो कि गाड़ियों के शोरूम से इंस्टॉलमेंट पे गाड़ियां उठाकर लाते हैं, ऑडी और बीएमडब्ल्यू, ये दिखा दिखाकर देश के भोले भाले लोगों को, बेरोजगारों को, स्टूडेंट्स को ये जो फंसाते थे, अब जो है इनकी दुकान पूरी तरीके से बंद हो चुकी है। कुल मिला जुला के कहें तो ये लोग जो है अब बौखलाए हुए हैं, बिलबिलाए हुए हैं। अगर ठेठ बिहारी भाषा में बात किया जाए तो इनको अब समझ में नहीं आ रहा है एक्चुअल में करें क्या। एक्चुअल में जिस चीज़ को लेकर, जिस फोकटबाजी को, जो फकैती जो स्पेशली ये लोग करते थे, फकैती इन द सेंस की जो ड्राई क्लीनर वाले दुकान से, मास्टर साहब की दुकान से भाड़े पे जो कोट पैंट पहनकर घूमते थे और हमेशा यू यू उंगलियां करके जो घुमाते थे, और ये सो कॉल्ड सो कॉल्ड जो बिलेनियर, जिनकी औकात जो है पाँच पैसे की नहीं होती थी, ठीक है, आ, वो बिलेनियर जो है पूरी तरीके से पागल हो चुके हैं, परेशान हो चुके हैं। कल तक इंस्टाग्राम पे I am a entrepreneur, help to build others business, है ना, सेल्फ मेड बिजनेसमैन, ये वो फलाना ढिकाना। अब पूरा जो है इंस्टाग्राम बिल्कुल शांत हो चुका है। वहाँ यार इंस्टाग्राम का अब जो सीईओ है अमेरिका में बैठ के वही परेशान है यार कि कल तक तो इंडिया में इतने सारे बिलियनियर्स थे इंस्टाग्राम पे, लेकिन ये भारत सरकार ने ये नया कानून बनाया है डायरेक्ट सेलिंग को लेकर, तब से ये जो सो कॉल्ड जो अंबानी थे, बिलियनियर थे, ये सब कहाँ अंडरग्राउंड हो चुके हैं। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डायरेक्ट सेलिंग को लेकर जो नया कानून आया है, बेसिकली जो नए रूल्स और रेगुलेशंस, जिसमें काफ़ी जो है एक तरीके से अब गवर्नमेंट स्ट्रिक्ट हो गई है। और हालांकि होना भी चाहिए था, मैंने तो अपने बहुत सारे वीडियोस में बोला भी था कि किस तरीके से ये देश को बर्बाद कर रहे हैं, ये नेटवर्क मार्केटिंग वाले, चेन मार्केटिंग वाले, पिरामिड स्कीम वाले, किस तरीके से आपको जो है फंसाते हैं इसमें, और आप ही के पैसे से जो है एक तरीके से आप ही के पैसे को अपने कमीशन के रूप में लेते हैं और बोलते हैं भैया हम तो डायरेक्ट सेलिंग है। अरे भाई, डायरेक्ट का मतलब ही पढ़े हो तुम लोग। ये जो सो कॉल्ड बिलियनियर्स होते हैं, ये साले चवन्नी छाप होते हैं, बिल्कुल अनपढ़ गवार होते हैं, जो आज तक कभी किसी स्कूल का जो है मुंह नहीं देखा, लेकिन ये लोग जो है किसी एक दिन जो है इकट्ठा चंदा इकट्ठा करके कोई फाइव स्टार होटल बुक करते हैं, उसमें आराम से जो है कभी बेड पे बैठ के, कभी बाथरूम में, कभी बाथ टब में जो है, मतलब कि पूरे छः महीने साल भर का कोटा एक ही दिन ये लोग डीएसएलआर से अच्छे अच्छे फोटो लेके जो है अपना कोटा पूरा कर लेंगे, और उसी फोटो को एडिट कर करके जो है my life style, my billionaire life style, ये वो फलाना ढिकाना, है ना, अपना एक, एक फेक रॉयल लाइफ दिखाने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों अब जो है भारत सरकार का डंडा पड़ चुका है, और जो भी इनके हथकंडे थे, स्पेशली जो इनके हथकंडे होते थे कोट पैंट, चलो कोट पैंट पे तो खैर रोक नहीं लगा है, वो तो पहन सकते हो यार, अब ऐसे भी अभी सर्दी है पूरे उत्तर भारत में, तो कोट पैंट पहनने पे कोई रोक नहीं है।
हंसी तो तब आती थी यार जब मई जून के तपती हुई गर्मी में भी ये लोग कोट पैंट पहनकर लोगों को प्लान दिखाते थे, प्लान दिखाते थे अमीर बनने का, प्लान दिखाते थे लोगों को करोड़पति बनाने का, जबकि इनकी खुद की जेब में पचास रुपए नहीं होते थे। और ये जो है कहीं ना कहीं से ऑटो में शेयर करके शेयर करके एक जगह उतरते थे और अलग अलग हिस्सों में जाकर लोगों को प्लान दिखाते थे ताकि इनके भाड़े का कुछ पैसे बच जाए। लेकिन बातें ऑडियो की, बातें बीएमडब्ल्यू की, और ये दो चार गिने चुने लोगों के स्क्रीनशॉट जो है अपने मोबाइल में रखते थे कि भैया इसका देखो पे आउट लाखों में है, इसका पे आउट करोड़ों में है, ये हमारा फलाना सिद्धार्थ शुक्ला है जिसका जो है, जो कि एशिया का टॉप अर्नर है। यार मुझे तो इतनी हंसी आती है, एशिया का टॉप अर्नर, भाई पूरे एशिया का सबसे अमीर आदमी तो अपने ही देश का अंबानी है, जिसके हर घंटे की जो इनकम है गाइज अंबानी का, वो 2000 करोड़ रुपए है। और जो तुम्हारी कंपनी का पूरा जो टर्नओवर होगा वो भी 400-500 करोड़ का होगा। तो समझ सकते हो अंबानी का कहाँ एक घंटे का इनकम तुम्हारी चार बार, तुम्हारे कंपनी को वो चार बार खरीद लेगा। लेकिन भैया इनकी बातें ऐसी कि अंबानी भी इनके सामने जो है अपना रेज्यूमे लेके बैठा हो कि भैया मुझे जॉब दे दो, मुझे अपनी कंपनी में ज्वाइन करवा लो, मुझे भी ऑडी चाहिए, मुझे भी बीएमडब्ल्यू चाहिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत सरकार के द्वारा ये डायरेक्ट सेलिंग को लेकर जो नया गाइडलाइन है वो बेसिकली है क्या और ये किस तरीके को उससे आपको लूटने से बचेगा, क्योंकि पहले ऐसा कोई कानून नहीं था, इन लोगों के हौसले काफ़ी बड़े हुए थे, ये कहीं भी घुस जाते थे प्लान दिखाने के लिए, ठीक है, मतलब प्लान आप समझ रहे हैं, प्लान प्लान होता क्या था बेसिकली ये कि आप इनका साबुन तेल खरीदो, उसके बदले में ये लोग कमीशन मारेंगे, एक्चुअल में यही था। लेकिन अकॉर्डिंग टू देम ये प्लान है आपको इंटरप्रेन्योर बनाने का, ये प्लान है आपको बिलेनियर बनाने का, ये बिलेनियर है क्योंकि नॉर्मल जो मार्केट में जो टूथपेस्ट है उसमें केवल नमक होता है, कुछ जड़ी बूटी होता है, लेकिन इनका जो टूथपेस्ट है भैया उसमें जगुआर निकलता है। जी हाँ, इनके टूथपेस्ट में जगुआर निकलता है। नॉर्मल आपको साबुन से क्या निकलता है, झाग ही निकलता है ना, जो मार्केट में महंगा से महंगा साबुन ले लो, उस साबुन को रगड़ने से क्या होगा, झाग आएगा, आपका बॉडी साफ होगा। लेकिन इनके साबुन में क्या है, इनका साबुन रगड़ने से गरीबी धुलती थी, ठीक है। तो ऐसे ही जो इनके लंबे चौड़े वादे होते थे, इनकी लंबी चौड़ी फकैती होती थी, इनका जो फेक प्रोमिसेस होता था, इसको लेकर यह भारत सरकार ने नया डायरेक्ट सेलिंग बना दिया है कि खबरदार ये चेन मार्केटिंग वालों, अब तुम जो है लोगों से फेक प्रोमिसेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब जो है नए गाइडलाइन के अनुसार अब कोई भी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी हो, कोई भी चेन मार्केटिंग कंपनी हो, कोई भी MLM हो, अब वो लोग फेक प्रोमिसेस नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं फेक प्रोमिसेस। ऑडी का, बीएमडब्ल्यू का, तुम साबुन बेचोगे तो साबुन की ही बात करनी होगी, तुम शैम्पू बेच रहे हो तुम्हें शैम्पू की ही बात करनी होगी। यार कहाँ तुम ऑटोमोबाइल चले जा रहे हो, जो जर्मन की कंपनी है ऑडी, जो जर्मनी की कंपनी है बीएमडब्ल्यू, अब वहां पर तुमको बिल्कुल नहीं जाना है। अगर अब तुम्हें अपना सेमिनार अटेंड करना भी है तो तुम केवल सेमिनार में अपना सरफ डिटर्जेंट का पाउडर का जो है पैकेट लेकर जाओगे। तुम अधिक से अधिक तुमको लोगों को इन्फ्लुएंस ही करना ना, तुम लोगों को सेमिनार में बुलाओ और सबको अपनी शैम्पू से नहलाओ, उनको दिखाओ कि इससे उनके बाल रेशमी हो गए, उनको तुम नहलाओ अपने साबुन से। लेकिन सेमिनार में गलती से भी अगर तुमने फेक प्रोमिसेस कर दिए, नकली चेक दिखाए लोगों के, ठीक है, ये जो एडिटेड, भैया आज का जमाना यार R T G S I M P S का है, बटन दबाते ही यहाँ से पैसा उधर, तो यार ऐसे में चेक का कहाँ जरूरत है भाई। अब आजकल तो कौन जो है चेक का यूज करता है, लेकिन नहीं, ये लोगों को इन्फ्लुएंस करने के लिए, लोगों को भरमाने के लिए, लोगों को धोखा देने के लिए लोग नकली चेक एडिट करवाते हैं। जिस तरीके से आपने देखा होगा क्रिकेट का जब फाइनल मैच होता है, उसके बाद जब आ, जो है सेरेमनी होता है जिसमें मैन ऑफ द मैच मिलता है, उसमें बड़ा सा कट आउट जो है उस पर चेक रहता है मैन ऑफ द मैच का वैसा। तो वहाँ तो भाई सब कुछ असली होता है, रियल में आईसीसी वाले हैं जो भाई वो करते हैं, लेकिन यहाँ क्या है नकली बड़ा बड़ा सा कट आउट का चेक, ठीक है, जो चेक <laughs> मतलब यार जिसकी वैल्यू जीरो रुपए नहीं है, वहाँ पे ये लोग जो है दो दो लाख पाँच पाँच लाख रुपए का महीने का, जो इनका सालों का जो उतनी कमाई नहीं होगी, वहाँ लोग महीने का अपना झूठ का पे आउट करेंगे दिखाते थे। अब ये सब पे पूरी तरीके से रोक लग चुकी है, क्योंकि अब जो है हर जिले में, देश के हर जिले में अब नोडल ऑफिसर तैनात कर दिए गए हैं, जिनको अब ये जिम्मेदारी दी गई है कि कहीं भी अगर कोई चेन मार्केटिंग वाला, नेटवर्क मार्केटिंग वाला लोगों से फेक प्रॉमिस करके अगर उनको फंसाने की कोशिश कर रहा है तो तुम उसकी कंप्लेन सुनो और तुरंत उसको धर लो, वहीं से उठा लो। पहले क्या था कि ये नेटवर्क मार्केटिंग वाले किसी को भी इनबॉक्स कर देते थे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, यहाँ तक कि ये जुगाड़ लगा के पता नहीं व्हाट्सअप नंबर भी कहीं से ले लेते थे कि हाँ if you want to earn फलाना ढिमकाना है ना, अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं, वर्क फ्रॉम होम, ये वो, मतलब यार कि वर्क फ्रॉम होम यार तुम कोई सॉफ्टवेयर तो बना नहीं रहे हो कि वर्क फ्रॉम होम होगा कि जहाँ बैठ के भाई मुझे अपने लैपटॉप पे कोडिंग करना होगा। काम तो यार साबुन तेल बेचने का ही है, तो साबुन तेल यार घर पे बैठ के कैसे बिकेगा, ठीक है। जैसे ये बोलते हैं कि यार लॉकडाउन में आप घर से बैठ के काम कर सकते हो, तो यार मुझे ये बताओ लॉकडाउन लगा है, मुझे घर से बाहर निकलने की परमिशन है नहीं, तो मैं कैसे तुम्हारे कंपनी का साबुन और सरफ बेचकर उस पर कमीशन खाऊंगा? कैसे मैं गरीबों को लूटूंगा कि मैं उसको दस वाला साबुन बीस में बेचकर दस रुपये उस पर कमीशन खाऊंगा? तो अब ये सभी चीज़ें रुक गई हैं। अब जो है कोई भी डायरेक्ट सेलर आपको डायरेक्ट मैसेज नहीं कर सकता है, आप ये बात ध्यान रखिए। जो ये इंस्टाग्राम से कहीं भी जो इंटरप्रेन्योर उतर के आ जाते थे, आपको मैसेज कर देते थे, पिंग कर देते थे कि link in the bio, link in the bio, click to become a millionaire, click to become an entrepreneur. अब ये सब कुछ बंद। और साथ ही साथ अब ये भी गाइडलाइन के रूल है कि अब जितने भी ये डायरेक्ट सेलिंग में जो भी इसके बंदे हैं, जो भी इसके कमीशन एजेंट्स हैं, मैं तो उनको कमीशन एजेंट ही बोलूंगा, डिस्ट्रीब्यूटर तो नहीं बोलूंगा, डिस्ट्रीब्यूटर तो एक अलग चीज़ होता है भैया, वो काफ़ी रेपुटेटेड चीज़ होता है। तो जो भी इसके सेल्समैन होते हैं, अब इन सबको आई कार्ड रखना बहुत ज़रूरी है। कंपनी वाले अभी तक इनको कोई आई कार्ड नहीं देता था, ताकि कुछ भी जो है अगर कुछ उल्टा सीधा हरकत ये करते हैं तो भले ये पिटा जाए, कंपनी वाले उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी तक नहीं लेते थे, क्योंकि बहुत सारे नेटवर्कर पिटा जाते थे कभी चौक पे कभी चौराहे पे, क्योंकि उनकी हालत खुद खराब होती थी। और ये दूसरों को, अब खुद सोचो कोई बंदा है जो भरी गर्मी में दोपहरी में कोट पैंट पहन कर आया है, ठीक है, जिसकी अपनी खुद की कोई औकात नहीं, और वो अगर आपसे लाखों करोड़ों की बात करे तो जाहिर सी बात है सौ में पचास बंदे पिटा जाते थे। तो ऐसे क्या है, कंपनी को तो कोई मतलब था नहीं, वही बोल दे भाई मेरा आदमी है ही नहीं, कोई कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा। लेकिन अब जो है हर एक बंदे को अब कंपनी आई कार्ड प्रोवाइड करेगी, ये मस्ट हो चुका है, ठीक है, ताकि अगर वो कुछ उल्टी सीधी हरकतें करता है, कुछ उल्टा सीधा प्रोडक्ट आपको बेचता है, अगर वो दस वाला प्रोडक्ट अगर आपको पचास में बेचने की कोशिश करता है तो आप उसको पकड़ सकते हैं और ये सारा क्लेम जाएगा उस कंपनी पे जो उसका स्पॉन्सर है, जिसका वो एम्प्लॉय है।
ठीक है, यहाँ पे अब जो है अपने एम्प्लॉय को, अपने डिस्ट्रीब्यूटर को, अपने जो भी उसके बंदे हैं उसको आप कस्टमर नहीं बना सकते हैं। ये बहुत बड़ा एक अहम इशू है गाइज, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाया है और इसके लिए तो मैं मोदी जी को जितनी जितना धन्यवाद देना दूं वो कम है। और मैं तो टाइम टाइम पे बहुत पहले से ये मैं बोलता आया हूँ यार कि इनकी दुकान बंद करवाओ मोदी जी, यार बहुत ही ये लोग का हद मचा चुके हैं। तो शायद वहाँ तक बात चली गई और अब जो है अब इन कंपनियों का जो भी कंपनियों के लोग होंगे, जो इनके बंदे होंगे, वो अब अपने या तो अपने जो भी उनका जो बंदे जुड़ेंगे उनको वो कस्टमर नहीं बना सकता है, और अगर वो कस्टमर है तो वो उसका डिस्ट्रीब्यूटर नहीं हो सकता है। मतलब ये कि कोई भी अपने डिस्ट्रीब्यूटर को कस्टमर बनने के लिए बाध्य नहीं कर सकता है। पहले क्या होता था कि दोस्तों कि वो बोलते थे तो कि ज्वाइनिंग फ्री है, जो free joining, free joining, it's a big opportunity, twenty first century business. और जैसे ही ज्वाइनिंग करते थे उनके बाद इनका असली खेल चालू होता था और ये बोलते थे भैया ज्वाइनिंग तो हो गई लेकिन आपको बिजनेस शुरू करना है तो आपको अपनी आपकी आईडी ग्रीन करनी होगी। बेसिकली आईडी ग्रीन करने का एक, एक, एक कह सकते हैं कि एक छलावा होता था आईडी ग्रीन करने का। ये मतलब नहीं कोई सॉफ्टवेयर है, कोई बटन दबाना है तो ग्रीन हो जाएगा ना, आपको पैसे लगाने हैं, समझ रहे हैं। ज्वाइनिंग फ्री, ज्वाइनिंग तो फ्री है इनकी, क्योंकि अब गवर्नमेंट का रूल था कि भैया कोई भी कंपनी जो है ज्वाइनिंग के नाम पे पैसे नहीं ले सकती, तो ये पैसे तुमसे कहाँ से लेती। तो उन्होंने एक नया टेक्निक अपनाया लोगों के पैसे लूटने का कि ठीक है ज्वाइनिंग तो फ्री है भैया, लेकिन जब ज्वाइन कर लोगे आधार वाधार देके तो अब आपको आईडी ग्रीन करनी होगी। तो आप सोचेंगे भाई कौन सा बटन दबाना है बताओ, मैं दबा देता हूँ आईडी ग्रीन। ना ना, बटन नहीं दबाना है, आपको साबुन तेल खरीदना पड़ेगा, वो भी तीन हज़ार रुपये का। तो आप समझ सकते हैं आपको तीन हज़ार चार हज़ार रुपये का लेकर इनका जो है सब घटिया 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 जो भी सप्लीमेंट्स वगैरह हैं, जो भी इनका साबुन तेल टूथपेस्ट सब दो नंबर के, सब दो नंबर के। और भैया इनका जो सप्लीमेंट्स है कहीं से कुछ भी नहीं, मतलब कि आप खुद सोचो यार एक हेल्दी हेल्दी बॉडी को सारा रिक्वायरमेंट हमें नेचर से मिल जाता है। विटामिन डी हमें सूरज से मिलता है, हमें आयरन फास्फोरस सब्जियां से मिलती हैं, कुल मिला जुला के हम हमारा लाइफ एक बैलेंस है। लेकिन अकॉर्डिंग टू देम आप बहुत कमज़ोर हैं, आपको हर तरीके का न्यूट्रिएंट्स चाहिए। और न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलेगा? हमारे डिब्बे में। नोनी हो गया, स्पिरिचुअला हो गया, फलाना ढिकाना, स्टार बक्स, सी बक्स, क्या क्या, आपका शरीर अंदर से अंदर खोखला कर देगा। खैर वो तो एक अलग चर्चा का विषय है। मेरे कहने का मतलब ये है कि ये जो है दस वाला सामान आपको सौ में इसीलिए बेचते थे ताकि ये लोग नब्बे रुपये कमीशन मार सके। अब कमीशन से ही याद आया कि अब जो है पिरामिड स्कीम पे भी रोक लग गया है। जी हाँ, अब कोई भी कंपनी पिरामिड नहीं बना सकता है, मतलब ये कि मल्टी लेग नहीं बना सकता है। मतलब ये कि तुम दो जोड़ो, वो दो अपने नीचे दो जोड़ेंगे, फिर बाकी दो, वो दोनों के नीचे दो दो जोड़ेंगे, एक तरीके से पिरामिड आप समझ रहे हैं ना कि पहले तुम दो जोड़ो, फिर वो दोनों जो है अपने नीचे दो दो जोड़ेगा, फिर उसके नीचे दो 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 जोड़े, एक तरीके से पिरामिड, जैसे गीजा में पिरामिड बनाया था ना सोलह सौ साल पहले, उस तरीके का पिरामिड बनाना है ताकि नीचे वाला बंदा अपनी जेब से पैसे निकालेगा और वो पैसा बट बट कर बट बट कर ऊपर तक जाएगा। मतलब ये कि उसने पैसे दिए कि उसने सौ रुपये का साबुन लिया तो वो साबुन एक्चुअल में तो दो ही रुपए का था, बाकी अंठानवे रुपए उसने इसीलिए दिए ताकि वो मनी सर्कुलेट हुआ, नीचे से ऊपर तक गया। समझ रहे हैं ना? तो इस पे अब भाई डंडा चल चुका है मोदी सरकार का। अब क्या है कि अब Pyramid आप नहीं बना सकते हैं, दो के नीचे दो, दो के नीचे भैया अब चला गया, वो खत्म हो गया, अब तुमको ये सब करना ही नहीं है, Pyramid खत्म। तो अब तो भाई MLM का जो है पूरा बिजनेस मॉडल ही खत्म, क्योंकि इनका सारा जो, जो है फ्रॉड करने का जो तरीका था वो सारा Pyramid पे ही बेस्ड था। जब Pyramid ही नहीं रहा तो अब कहाँ से कमीशन जाएगा? क्योंकि भैया ये तो बोलते थे कि हम डायरेक्ट सेलिंग है, तो डायरेक्ट का मतलब तुमको पता है, अगर आप डिक्शनरी में देखेंगे डायरेक्ट सेलिंग का मतलब, छोड़ो डायरेक्ट सेलिंग हटा दो, जैसे ही तुम बोलते हो ना कि हम डायरेक्ट सेलिंग है, तो डायरेक्ट मतलब क्या होता है? From one point to another point, बीच में कहीं कोई दलाली नहीं, बीच में कहीं कोई रेजिस्टेंस नहीं, बीच में कोई नहीं। डायरेक्ट का मतलब इन दोनों के बीच में कोई एक। लेकिन भैया ये तो नेटवर्क मार्केटिंग है, मल्टी लेवल मार्केटिंग, जिसमें कि दो के बीच में सौ भी हो सकते हैं, पचास भी हो सकते हैं, पाँच हजार भी हो सकते हैं। जितनी बड़ी आपकी टीम होगी उतने लोगों में आपका पैसा बचेगा, क्योंकि नीचे से पैसा ऊपर तक जाता है बढ़ते बढ़ते बढ़ते। तो आप समझ रहे हैं कितना बड़ा गेम है, कितना बड़ा ये एक फ्रॉड था जो कि अब बिल्कुल खत्म हो चुका है। अब ये फेक प्रोमिसेस नहीं कर सकते हैं, अब ये बिना I card के किसी से मीटिंग नहीं कर सकते हैं, और किसी से अगर मिलना भी है तो भैया तुम पहले से अपॉइंटमेंट लेना होगा। अब ये नहीं कि राह चलते कोई भी बंदा अपना इंटरव्यू देने जा रहा है, कोई भी अपने काम धंधे से बाहर निकला है और तुम उसको पकड़ के करोड़पति बनने का सपना दिखाओ, उसको प्लान दिखाना शुरू करो। अब तो यह है कि भैया कोई अगर पक-, अगर कोई ऐसा मिल गया बिना अपॉइंटमेंट के कोई, तो आप उसको सीधे कंप्लेन कर दो थाने में, क्योंकि अब रूल आ चुका है, अब वो पकड़ा जाएगा। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आप कोई बिना प्री अपॉइंटमेंट लिए आपको कोई प्लान नहीं दिखा सकता है, कहीं भी चौक चौराहे पे कोई भी नेटवर्कर आपको पकड़ नहीं सकता है। और जब भी अगर वो अपॉइंटमेंट लेकर भी आपके घर पे आएगा तो ये एक नंबर के चोर होते हैं। भारत सरकार ये जानती है कि साले आपके घर से कुछ उठा लेंगे, इसीलिए अब इनको I card लगाकर आना मस्ट है, ताकि आप अपने मोबाइल में इनके I card का फोटो ले लो जिसपे इसका नाम हो, मोबाइल नंबर हो, डेट ऑफ बर्थ हो और किस कंपनी से है, ताकि आपके घर पे से कुछ सामान चोरी हो जाए, कुछ गायब हो जाए, क्योंकि ये तो हथलपक होते हैं, इनको कमीशन खाने की आदत होती है, चोर होते हैं एक नंबर के। ठीक है, तो आप इनको पकड़ सको। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों अब जो है नेटवर्क मार्केटिंग का, डायरेक्ट सेलिंग का अब एक नया कानून आ चुका है, जिससे आप उपभोक्ताओं को बहुत सारा हेल्प मिलने वाला है। और जो बीच में जो स्थिति गड़बड़ हो गया था अपने देश का, लोग गलत दिशा में जा रहे थे, भटक गए थे, अब उनको जो है इस कानून से उनको बहुत संरक्षण मिलेगा। तो दोस्तों आशा और उम्मीद करता हूं कि अब जो है आप एक नेटवर्क मार्केटिंग का जो एक, एक स्कैम था, इससे अब आपको बचने में काफ़ी हेल्प मिलेगा। और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हुआ हो। अगर दोस्तों ऐसे ही और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ साथ नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, ताकि यार अगली बार जब मैं इन नेटवर्कर की, ये MLM वालों की अगर मैं फिर कुछ पोल खोलने के लिए आऊँ तो आप उसको मिस ना कर सकें। तब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल, मिलते हैं किसी और वीडियो में। jay hind, अपना बहुत सारा ख्याल रखें।